नमस्कार, आप सबका बहुत बहुत स्वागत है मेरे YouTube channel पे। आज की वीडियो में मैं आपको लाइव दिखाने वाला हूं कि अगर आपने कोविड नाइन्टीन वैक्सीनेशन करवा ली है और अनफॉर्चुनेटली आपके कोविड नाइन्टीन वैक्सीनेशन का जो सर्टिफिकेट है उस पर आपका नेम रॉन्ग एंटर हो गया है, आपकी date of birth wrong enter हो गई है और उसके साथ साथ अगर आपने आधार कार्ड दिया था उसके कुछ डिजिट भी वहाँ पर रॉन्ग एंटर हो गए हैं, तो ऐसे में आप कोविन वेबसाइट पे जाके अपने सारे डाटा को कैसे करेक्ट कर सकते हैं। सो that कई बार क्या होता है कि हमें अपने सर्टिफिकेट को अपने ऑफिस में प्रोड्यूस करना होता है, अगर हमारा वहाँ पे नेम मिसमैच है, हमारी डेट ऑफ बर्थ वहाँ पे रॉन्ग एंटर हो गई है, तो ऐसे में हमारे लिए थोड़ी प्रॉब्लम आ जाती है। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको लाइव दिखाने वाला हूँ कि कितनी आसानी के साथ सिर्फ एक मिनट के अंदर हम अपने सारे डाटा को करेक्ट कर सकते हैं और उसके साथ साथ एक मिनट के अंदर हम अपने सर्टिफिकेट को भी डाउनलोड कर लेंगे। तो चलिए ये सारा प्रोसेस मैं आपको लाइव दिखाने वाला हूँ। तो चलिए,
कोविड नाइन्टीन वैक्सीनेशन सर्टिफिकेट ठीक करने के लिए सबसे पहले आपको अपने फ़ोन से किसी ब्राउज़र को ओपन करना होगा। जैसे ही ब्राउज़र ओपन हो जाएगा उसकी सर्च बार में आपने टाइप करना है CoWIN dot G O V dot in. जैसे आप सर्च करेंगे हमारे सामने नेक्स्ट टैब ओपन हो जाएगी। तो जहाँ पे आप देख सकते हैं हमारे सामने official website ministry of health and family welfare की ओपन हो गई है। तो जहाँ पे आप देख लीजिए राइट साइड आपको एक ऑप्शन जहाँ पे मिलेगा रजिस्टर्ड ओब्लिक साइन इन, तो आपने इस पर क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे आपके सामने एक नेक्स्ट टैब ओपन हो जाएगी। तो जहाँ पे आप देख सकते हैं हमारे सामने एक नेक्स्ट टैब ओपन हो चुकी है, जहाँ पे सिंपली आपने उसी नंबर को एंटर करना है जिस नंबर से आपने अपना कोविड नाइन्टीन जब आपने इंजेक्शन लगवाया था, जो भी आपने अपना नंबर रजिस्टर करवाया था उसी नंबर को आप यहाँ पे पर आप देख सकते हैं हमने अपना मोबाइल नंबर जहाँ पे एंटर कर लिया और आपने सिंपली गेट ओटीपी पे क्लिक कर देना है। हम आरोग्य सेतु के थ्रू और उमंग के थ्रू भी जहाँ पे अपनी रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं, लेकिन अपने सर्टिफिकेट को आरोग्य सेतु और उमंग से ठीक नहीं कर सकते हैं। तो आपको CoWIN dot G O V dot in पर ही आना पड़ेगा। आपने सिंपली अपना फ़ोन नंबर एंटर करने के बाद गेट ओटीपी पे क्लिक कर देना है। आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी सेंड किया जाएगा। जैसे ही ओटीपी आपके नंबर पे आ जाएगा आपने उस ओटीपी को जहाँ पे एंटर, जैसे कि आप जहाँ पे देख सकते हैं हमने जहाँ पे अपना ओटीपी एंटर कर लिया है। ओटीपी एंटर करने के बाद सिंपली आपने जहाँ पे ऑप्शन है proceed and verify and proceed, आपने इस पर क्लिक कर देना है। तो जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे हमारे सामने नेक्स्ट टैब ओपन हो जाएगी। उस नंबर के साथ जितने भी हमारे फैमिली मेम्बर रजिस्टर होंगे वो आपको जहाँ पे शो हो जाएंगे। तो जहाँ पे आप देख सकते हैं जहाँ पे जितने भी फैमिली मेम्बर हैं वो जहाँ पे आप शो हो रहे हैं। अगर किसी भी मेम्बर की जहाँ पे इंफॉर्मेशन रॉन्ग एंटर हो गई है तो जहाँ पे आप देख सकते हैं तोशी शो हो रहा है। अब मैं आपको जहाँ पे बताऊँगा कि हम यहाँ से किस प्रकार इनके नाम को करेक्ट कर सकते हैं, इनकी डेट ऑफ बर्थ को कैसे करेक्ट कर सकते हैं। तो आपने क्या करना है, सिंपली आपको टॉप पे एक ऑप्शन मिलेगा रेज एन इशू, आपने इस पर क्लिक कर देना है। जैसे आप रेज एन इशू पे क्लिक करेंगे सबसे पहले आपने जहाँ पे सिलेक्ट करना होगा कि आप यहाँ से क्या करेक्ट करना चाहते हैं। तो सिर्फ आप जहाँ पे देख लीजिए correction of my certificate regarding name, age, gender, photo ID. तो आप सोच सकते हैं कि हम अपने नेम को भी करेक्ट कर सकते हैं, अपनी डेट ऑफ बर्थ को करेक्ट कर सकते हैं, जेंडर, इवन कि हमारी अगर photo ID, Aadhaar card, PAN card, उसके कोई नंबर जहाँ पे रॉन्ग एंटर हो गए हैं, हम उनको भी करेक्ट कर सकते हैं। नेक्स्ट ऑप्शन आप जहाँ पे देख सकते हैं, merge my multiple dose certificate to get final vaccination certificate, तो आपका सर्टिफिकेट मर्ज हो जाएगा। इसी तरह अगर आप अब्रॉड जाना चाहते हैं तो आप अपने कोविड सर्टिफिकेट पे अपना पासपोर्ट का डिटेल एंटर करना चाहते हैं तो आप इस ऑप्शन पे क्लिक करके उसे भी ऐड कर सकते हैं। तो इस तरीके से आप जहाँ पे बहुत सारे ऑप्शन देख लेंगे। तो सबसे पहले हम इसी ऑप्शन पे क्लिक करेंगे कि हम अपनी डेट ऑफ बर्थ नेम को कैसे करेक्ट कर सकते हैं। तो जहाँ पे आपको क्या करना होगा, सबसे पहले यहाँ पे सिलेक्ट मेंबर जहाँ पे लिखा हुआ है, जहाँ पे मेंबर को सिलेक्ट करना होगा जिसकी आप इन्फॉर्मेशन जहाँ से ठीक करने जा रहे हैं। ड्रॉप डाउन पे क्लिक करेंगे तो इस नंबर के साथ चार बेनिफिशरीज जुड़े हुए हैं। तो जहाँ से हम एक बेनिफिशरी को जहाँ से चूज़ कर लेंगे। तो जैसे कि आप देख सकते हैं मैंने एक बेनिफिशरी को जहाँ से चूज़ कर लिया है। चूज़ करने के बाद आप आपके सामने इस तरह के ऑप्शंस ओपन हो जाएंगे, जहाँ पे आप देख लीजिए। अगर आप अपने नेम में करेक्शन चाहते हैं, अभी नेम में सिर्फ तोशी है जबकि इनका नाम तोशी देवी है, तो इस चेंज के ऑप्शन पे क्लिक करके हम इनके नाम को करेक्ट कर सकते हैं। डेट ऑफ बर्थ यहाँ पे 1964 है, एक्चुअल में इनकी डेट ऑफ बर्थ 1965 है, उसको हम कैसे चेंज करेंगे वो भी मैं आपको यहाँ पे बताऊंगा। सेम जेंडर भी आप जहाँ से चेंज कर सकते हैं और इसी तरह अपना आधार या कोई भी आईडी अगर आपकी रॉन्ग एंटर हो गई है उसे भी आप जहाँ पे चेंज कर सकते हैं। चेंजिंग जो होगी, इन्होंने जहाँ पे बताया था कि 24 आवर में चेंजिंग होगी, बट ऐसा नहीं होता है। जैसे आप चेंज करते हैं इमीडिएटली वो चेंज उसमें हो जाती है। लेकिन एक चीज़ का आपने जहाँ पे खास ख्याल रखना है, जहाँ पे आप इंस्ट्रक्शंस में देख लीजिए सभी चीज़ें करने से पहले, vaccine certificate can only be change one time. तो जितनी भी चेंजिंग आप जहाँ पे कर रहे हैं आप उनको बार बार नहीं कर सकते हैं। एक बार आपने अपने सर्टिफिकेट में चेंजिंग कर दी, उसके बाद फिर आपकी जितनी भी चेंजिंग है वो लॉक हो जाएगी, उसके बाद फिर से फर्दर आप चेंजिंग नहीं कर सकते हैं। इसलिए आपने इंश्योर करना है कि आप अगर आप चेंजिंग कर रहे हो तो करेक्ट चेंजिंग होनी चाहिए, उसके बाद चेंजिंग का कोई ऑप्शन नहीं होगा। नंबर टू जहाँ पे बोला गया है changing the name and I D create a fake vaccine certificate. अगर आप क्या करते हो कि किसी के नाम को ही चेंज कर देते हो, उसकी आईडी को चेंज करके अपना सर्टिफिकेट जहाँ से जनरेट कर लोगे, वो भी एक क्राइम है और आपके अगेंस्ट वहाँ पे एक जो लीगली कार्रवाई होगी वो भी हो सकती है। तो इसलिए आपने इन चीज़ों को मद्देनज़र रख के ही सारा काम करना है। तो चलिए सबसे पहले हम नेम को करेक्ट कर लेंगे। तो आपने जैसे ही करेक्ट नेम पे क्लिक करेंगे तो जहाँ पे एंटर करेक्ट नेम, तो जहाँ पे आपने टाइप करना है जो उनका करेक्ट नेम है, जैसे कि मैं यहाँ पे टाइप कर रहा हूँ, आपने अपना करेक्ट नेम जहाँ पे टाइप करना है। और उसके बाद मैं आपको सर्टिफिकेट डाउनलोड करके भी अभी बता दूंगा। जैसे कि आप देख सकते हैं मैंने इनके नाम को जहाँ पे करेक्ट कर लिया। इनकी डेट ऑफ बर्थ अभी जो सर्टिफिकेट में है वो 1964 है, तो मैं चेंज करके जहाँ पे आप जहाँ पे देख लीजिए, जहाँ पे मैंने इनके जो बर्थ ईयर जो गलती से हमसे रॉन्ग एंटर हो गया था, मैंने दोनों चेंजिंग जो होंगी वो कर दी, नाम की भी चेंजिंग कर दी, डेट ऑफ बर्थ की भी चेंजिंग कर दी। तो जैसे ही आप कोई भी चेंजिंग होगी उसे आप जहाँ पे चेंज कर लें। चेंज करने के बाद आपने कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है।
जैसे हम कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे तो जहाँ पे आप देख लीजिए आपके सामने फिर से जहाँ पे इन्फॉर्मेशन जो चेंज आप कर रहे हो वो आपके सामने आएगी कि पहले इनका क्या नाम था, अब आपने क्या किया, पहले इनकी डेट ऑफ बर्थ क्या की, अब आपने डेट ऑफ बर्थ क्या की, तो सारी चीज़ें आपके सामने आ जाएंगी। नेक्स्ट आपने नीचे स्क्रॉल डाउन करना है और उसके बाद आपने सबमिट रिक्वेस्ट पे क्लिक कर देनी है। जैसे हम सबमिट रिक्वेस्ट पे क्लिक करेंगे आपकी जो रिक्वेस्ट है वो सबमिट हो जाएगी, जहाँ पे एक ट्रैकिंग आईडी आ जाएगी, जहाँ पे आपको पता चल जाएगा जो request has been submitted successfully and being processed, और वो प्रोसेस्ड हो रही है। तो सिंपल आप देख लीजिए अभी अभी हमने प्रोसेस्ड की है। थोड़ा सा आप बैक जाएंगे, बैक जाने के बाद मैं अभी आपको बताऊंगा, जहाँ पे आप देख लीजिए टॉप पे आपको एक रिक्वेस्ट मिल जाएगी, ट्रैक रिक्वेस्ट, कि आपकी जो रिक्वेस्ट है वो प्रोसेस में है। कभी टाइम लग सकता है लेकिन आमतौर पे टाइम नहीं लगता है। जहाँ पे आप देख लीजिए हम जहाँ पे आ गए हैं, पहले आपके सामने जहाँ पे तोशी देवी नहीं था, सिंपल तोशी था, अब देवी भी जहाँ पे ऐड हो गया है। इनका बर्थ ईयर 1964 था, अब 1965 हो चुका है। पे सर्टिफिकेट पे क्लिक करेंगे, हम इनका सर्टिफिकेट जहां से आसानी से डाउनलोड कर लेंगे और मैं आपको सर्टिफिकेट अभी बता दूंगा। हमारे सामने फाइनल सर्टिफिकेट जहां पे आ चुका है, इनका नाम जो सिर्फ तोशिदा अब देवी आ गया है, इनकी डेट ऑफ बर्थ जहां पे करेक्ट हो चुकी है। इस तरीके से आपने देख लिया, सारा प्रोसेस अच्छे से समझ आ गया होगा। अगर अभी भी आपको कहीं पर भी कोई प्रॉब्लम आ रही है, आप मेरे वीडियो के कमेंट बॉक्स में कमेंट करना, डेफिनेटली आपकी इसके ऊपर हेल्प की जाएगी। आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आने वाले समय में इसी तरह के इन्फॉर्मेटिव वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचते रहे। Thank you, thank you for watching, take care. मिलते हैं जल्दी एक न्यू अपडेट के साथ।